हेलो my dear students, तो आज हम करेंगे सेवन्थ क्लास की exercise 11.2 का क्वेश्चन नंबर 6। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 6 है, A B C D is the parallelogram given in figure. D N and D M are the altitudes on side A B and C B respectively. If area of the parallelogram is 1225 centimeter square, A B is equals to 35 centimeter and CB is equals to 25 centimeter, find DN and DM. उन्होंने बोला है कि ABCD क्या है, पैरेललोग्राम है, ठीक है। ABCD parallelogram है हमारे पास, और DN and DM क्या है, एल्टीट्यूड्स हैं, मींस हाइट है, ठीक है, जो किस पे है, AB और CB respectively. Means AB के ऊपर DN जो परपेंडिकुलर है मींस हाइट है, और CB base के ऊपर DM क्या है, हाइट है। तो देखिए AB के ऊपर DN height है और इसी तरह CB के ऊपर जो है DM height है। और उन्होंने क्या बोला है, if the area of parallelogram is one thousand sorry one thousand two hundred twenty five centimetre square, A B कितनी दी हुई है, अभी ए बी की वैल्यू है 35 सेंटीमीटर, सी बी की वैल्यू कितनी दी हुई है, 25 सेंटीमीटर। अभी हमने फाइंड क्या करने हैं, हाइट्स फाइंड करनी है, ठीक है, जिसके लिए हम क्या करेंगे, लिख लेंगे एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, लिखते हैं area of parallelogram. Area of parallelogram किसके इक्वल होता है, होता है बेस मल्टीप्लाई हाइट के इक्वल, ठीक है, बेस मल्टीप्लाई हाइट के इक्वल। मगर कितना है, इधर दिया हुआ है ना हमारे पास, area of parallelogram is 1225 centimetre square, तो लिख लेंगे 1225 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। मीन्स बेस मल्टीप्लाई हाइट जो है वो इक्वल है 1225 सेंटीमीटर स्क्वायर के, ठीक है जी। अभी देखिए जो हमारे पास बेस है, सबसे पहले हम ये वाला बेस मान लेते हैं, मीन्स ए बी वाला बेस कितना है, 35 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई हाइट कितनी है, हाइट है डी एन जो हमने फाइंड करनी है, तो हम लिख लेंगे D N is equals to किसके आएगा, जो हमारे पास एरिया है पैरेललोग्राम का, ठीक है। अभी देखिए 35 जो मल्टीप्लाई हो रहा है डी एन के साथ, तो दूसरी साइड पे जाके क्या होगा, डिवाइड होगा, तो D N as it is रह गया है इधर, और इसके जो 35 है नीचे आ जाएगा। कैंसिल आउट करते हैं पहले 35 को, अगर 5 के टेबल पे काटे तो 7 आ जाएगा। अगर हम इसको जो है 5 के टेबल पे डिवाइड करते हैं तो हमारे पास क्या बन जाएगा, 245, ठीक है जी। इसी तरह अभी हमने क्या करना है, देखना है कि जो दोनों 7 के टेबल पे डिवाइड होते हैं या नहीं, तो जिसके लिए हम इसको पहले डिवाइड करके देखते हैं, 245 को 7 के टेबल पे डिवाइड करके देखते हैं, ठीक है। सेवन थ्री ज़ा होते हैं 21, फोर में से वन गया थ्री, ऊपर से फाइव आ गया है। अभी हमें पता है कि सेवन फाइव से कितने होते हैं? थर्टी फाइव तो ऊपर भी हमारे पास क्या आ गया है? थर्टी फाइव इधर सेवन वन ज़ा सेवन सेवन थर्टी फाइव ज़ा होते हैं टू हंड्रेड फोर्टी फाइव तो मीन्स हमारे पास जो डी एन की वैल्यू है वो कितनी आ गई है? थर्टी फाइव सेंटीमीटर ठीक है? जे वाला जो डी एन है, इसकी वैल्यू कितनी है? थर्टी फाइव सेंटीमीटर ठीक है? अभी हमने क्या करना है? जो डी एम जो है वो भी फाइंड करना है, जिसके लिए हम क्या करेंगे? लिख लेते हैं फिर से area of parallelogram is equals to कितना था एरिया हमें गिवन 1225 सेंटीमीटर स्क्वायर ठीक है? एरिया का फॉर्मूला क्या होता है पैरेललोग्राम का? Base multiply height is equals to twelve thousand twenty five अभी हमारे पास जो बेस बन रहा है इधर, वो बन रहा है जे वाला, ठीक है? बीसी वाला, कितना है? ट्वेंटी फाइव और हाइट जो है वो कौन सी है? डी एम ठीक है? इसके ऊपर जो हाइट है वो, ठीक है बीसी बेस के ऊपर हाइट क्या बन रही है हमारे पास? डी एम हाइट बन रही है तो इसीलिए हमने ऐसे लिखा है। अभी देखिए one thousand two hundred twenty five as it is आ गया है। ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई हो रहा है इधर तो दूसरी साइड पे जाके हो जाएगा डिवाइड तो ऐसे आ जाएगा one thousand two hundred twenty five के नीचे आ जाएगा ट्वेंटी फाइव ठीक है? फाइव के टेबल पे डिवाइड करेंगे तो फाइव आ जाएगा। अगर हम इसको फाइव के टेबल पे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास बनेगा टू हंड्रेड फोर्टी फाइव ठीक है? फिर से फाइव के टेबल पे डिवाइड करते हैं इसको। फाइव वन ज़ा फाइव फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी होते हैं और फोर बच गया और फाइव ठीक है? मीन्स फाइव फोर्टी फाइव ज़ा होते हैं सॉरी फाइव नाइन ज़ा होते हैं फोर्टी फाइव तो हमारे पास फोर्टी नाइन बन गया है, ठीक है? मीन्स डी एम की वैल्यू कितनी आ गई है? फोर्टी नाइन सेंटीमीटर बस यही है हमारे इस सम का आंसर। चलिए स्टूडेंट्स तो अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। Find the area of the following triangles ठीक है? इस सम में हमने एरिया फाइंड करना है ट्रायंगल्स का, ठीक है जी? ए बी सी हमारे पास इस समय जो है ट्रायंगल है और ए सी कितनी दी हुई है? सेवन सेंटीमीटर जिसके ऊपर हाइट जो बन रही है उसकी लेंथ है four point eight centimetre means A C हमारे पास बेस है जो सेवन सेंटीमीटर है और जो जे वाली हाइट है इसकी लेंथ कितनी है? फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर अभी हमने फाइंड क्या करना है? एरिया फाइंड करना है ट्रायंगल का। तो फॉर्मूला लगाते हैं एरिया ऑफ़ ट्रायंगल का, जिसके लिए हम लिख लेंगे area of triangle is equals to one upon two multiply base multiply height. ठीक है जी, ये हमारे पास एरिया ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला है। अभी one upon two as it is आ गया है। बेस कितना है हमारे पास सेवन सेंटीमीटर, तो सेवन लिख लेते हैं। हाइट है हमारे पास फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर, तो लिख लेंगे फोर पॉइंट एट। ठीक है जी, अभी देखिए हमने क्या करना है, one upon two as it is लिख लेते हैं, मल्टीप्लाई सेवन मल्टीप्लाई पॉइंट हटाते हैं इसका तो फोर्टी एट ऊपर आ जाएगा, नीचे आ जाएगा पॉइंट की जगह पे वन और साथ में पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो आ जाएगा इधर ज़ीरो। अब इसको पहले टू के टेबल पे डिवाइड करते हैं, हमारे पास क्या बन जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो ऊपर आ गया ट्वेंटी फोर, नीचे है टेन और इधर है हमारे पास मल्टीप्लाई में सेवन। देखिए इसको कैसे सॉल्व करना है, सबसे पहले ट्वेंटी फोर को सेवन के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। ट्वेंटी फोर को सेवन के साथ मल्टीप्लाई किया तो सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट, कैरी गया टू, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, फोर्टीन और टू होते हैं सिक्सटीन। ठीक है जी, वन हंड्रेड सिक्सटी एट आ गया है और पॉइंट में आ जाएगा हमारे पास टेन। अभी इस फ्रैक्शन को डेसिमल में चेंज करते हैं तो कैसे करेंगे, one hundred sixty eight as it is लिखते हैं सबसे पहले। अभी देखिए वन के बाद एक ज़ीरो है तो पीछे से एक डिजिट छोड़ के लगा देंगे पॉइंट, तो मीन sixteen point eight centimetre square जो है वो हमारे पास इस ट्रायंगल का एरिया आ गया है। ठीक है जी, बस यही है हमारे इस सेवन्थ क्वेश्चन के फर्स्ट सम का आंसर। चलिए इसी तरह सेकंड सम देखते हैं सेवन्थ क्वेश्चन का, जिसमें हमारे पास ए बी सी एक जो है राइट एंगल ट्रायंगल दी गई है। बी सी जो है वो है सिक्स सेंटीमीटर जो कि बेस है हमारे पास, और जो ए बी है वो नाइन सेंटीमीटर है जो कि है हमारे पास हाइट। देखिए इधर हमारे पास नाइन्टी डिग्री का एंगल बन रहा है इतना, तो मीन्स इस बेस के ऊपर जे हमारे पास हाइट है। ठीक है जी, ए बी हाइट है और बी सी क्या है, बेस है। और हमें पता है कि हमने एरिया फाइंड करना है तो लिख लेते हैं एरिया ऑफ ट्राइंगल किसके इक्वल होता है, area of triangle one upon two multiply base multiply height. अभी one upon two as it is आ गया है, बेस कितना है सिक्स, ठीक है जी, मल्टीप्लाई हाइट कितनी है नाइन। सॉल्व करते हैं इसको, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, अभी देखिए थ्री और नाइन बने हैं, थ्री नाइन होते हैं ट्वेंटी सेवन, तो twenty seven centimetre square answer हो गया है हमारे इस सम का। तो आज की वीडियो में हमने क्या सॉल्व किया है, क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन एक्सरसाइज 11.2 का। तो इसके साथ ही हमारी वीडियो होती है कंप्लीट। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.